हमारे देश के GDP में 29% contribution MSME का है हमारे देश का जो export होता है ओ 48% export हमारे small, medium और micro industries के दोरा होता है हमारे देश में अभी तक 6 करोड MSME है और इसके साधार पर आज मोटे तोर पर जो आकड़ेवारी उपलब्द है उससे 11 करोड से जादा jobs MSME ने दिये है इस MSME की कोई मुलबुत समस्य भी थी और आज प्रधान मंत्री जी के अध्यक्षता में काफी अच्छे और बड़े निर्णे आज हुए है और निश्चित रुप से ये निर्णे देश के और द्योगिक विकास में बहुत अइतियासिक बदल करेंगे आपको पता होगा कि 2006 में एक एक पास करके MSME की व्यक्षा की गई थी और वो व्यक्षा जो थी वो उसके बाद गोशना और उसमें आज का बदल तीन बातों की जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ एक्जिस्टिंग एने सबसे पहले पुराना जो बात थी उसमें मैनिफेक्टरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर दोनों अलक किये गए थे और उसमें माईकरो सिक्टर में हैं, Investment एने टर्मरून जो होता है, जिते हैं, हिसमें equipment and fixed machinery जो होती है, Plant and machinery, equipment उसकी cost, वो Micro में 25 लाग थी, और Turn or जो था, वो 10 लाग का था, अब Micro में जो announcement हुई थी, उसमें investment एक करोड की हुई, और turn over 5 करोड का हुआ, 10 लाग का एकदम 5 करोड हुआ बाद में आज जो meeting हुई, उसमें यही कायम रखा हुआ है फिर दूसरा sector था small sector हाँ, एक नई बात हुई है कि इसमें जो manufacturing and service sector है उसको दोनों को एक कर दिया है, यह अब अलग-अलग नहीं रहे small में investment 5 करोड की थी, वो 10 करोड की हुई है और जो turn over 2 करोड का था, वो अब 50 करोड का हुआ है यह 25 गुना बढ़ा है जो medium industries थी, उसके लिए पहले investment 10 करोड थी और turn over 5 करोड का था जो घोशना हुई, 13 मेको जो package हुआ था उसमें investment हुई थी 20 करोड की और turn over हुआ था 100 करोड का आज प्रधान मंत्री जी के देख्षता में बहुत ही अइतियासिक फैसला हुआ क्योंकि हमने अलग-अलग association से जब interaction किया और अलग-अलग प्रकार के association से interaction करने के बाद सबने हमें ये कहा कि ये जो turn limit है ये बढ़ानी चाहिए और जो export करते हैं हम लोग वो turn over इससे निकाल देना चाहिए तो आज हमने उनकी बात भारत सरकार ने स्विकार की और प्रधानमंतर जी के अद्ध्यक्षता में ये meeting में दिरने हुआ कि अब जो plant and machinery में investment होगी equipment में वो investment पचास करोड तक रहेगी जो 20 करोड की घोशना थी ओपचास करोड हो गई और जो turn over था जो सव करोड हुआ था वो 2500 करोड रुपे हो गया तो इसके कारण MSME को काफी बड़ी रहात मिल जाएगी ये बहुत बड़े परमाम पर इसका फाइदा हमारे industry को होगा पर ये करते समय इसके साथ और एक फैसला लिया गया कि चाहे micro हो चाहे small हो चाहे medium हो वो जितना export करेंगे वो export का turn over इसमें नहीं पकड़ा जाएगा तो export का turn over इससे बाहर हो गया और ये limit बढ़ गई है और इसके कारण बहुत बड़ा फाइदा इस सेक्टर में होगा ये जो demand थी ये पूरी हुई है और इससे निश्चित रुप से हमारे export के लिए भी और MSM के करके जो advantage है वो सभी priority के रूप में हमारे industry को मिलेंगे और इससे नए रोजगार भी निर्मान होगा, export भी बढ़ेगा और हमारे GDP growth rate में इनका सहबाग भी अच्छा होगा दूसरे दोन महतोपुर्ण निर्ने जिसके बारे में आज फिर से detail में उसका भी प्रस्ताओ cabinet ने मंजूर किया Reserve Bank ने एक UK SINA Committee अपॉइंट की थी, उन्होंने दो recommendations उनके भी उस समय थे आज उसके उपर, आज हमारे meeting में final उसका निर्ने हुआ है दो थे Distress Asset Fund और दूसरा Creation of Fund of Fund for MSME यह Distress Asset Fund जो है, आपको पता है कि MSME समय कठीन परिस्ति से गुजर रही है और आपको यह याद होगा कि मैंने मार्च में, पार्लिमेंट में शायद 12 या 13 मार्च के दर्मेन एक जवाब दिया था, तब हमारे banking sector ने 6 लाक MSME को रिस्ट्रक्चर किया था और यह मुदत 31 मार्च में थी, बाद में आधरिने वित्त मंतरी जी के अनुमती से यह मुदत हमने 31 डिसेंबर तक की है, और इसमें करीब 25 लाक MSME जो अरचन में है, उनका रिस्ट्रक्चर होने की उम्मीद है अब यह जो fund of fund हमने जो create किया हुआ है, यह बहुती आधर पर जो कमजोर MSME है, जो आर्थिक जुट्री से NPA अकॉंट हो गया है, बन पड़ी हुई है उनके कारण सबसे बड़ा है, इसका रिस्ट्रक्चरिंग करने के लिए उसका उपयोग होगा, उससे वो इंडस्ट्री वायबल हो जाएगी यह distressed asset fund जो बना गया है, यह 4000 करोड का है, जिसके लिए आज अनुमती मिली है अब यह 4000 करोड में आपको पता होगा कि MSME की कोई भी scheme, जो bank loan देती है तो पहले भारत सरकार हमारा विभाग, अगर एक लाग करोड का अगर लोन देती है तो उससे 1.5 परसेंट यह पंदरा सो करोड हम लोग CG TMSE करके insurance trust है हम उसमें पैसे भरते हैं और वो 75% loan की guarantee लेता है तो यह जो 4000 करोड रुपे है, जो fund मंजूर हुआ है इसको वैसे 10 गुना होना चाहिए, पर यह stress asset है NPA में आये है, risk है थोड़ी, तो 5 गुना करके यह होगा 20,000 करोड का और यह 20,000 करोड का fund है, इसमें सबसे important चीज यही है कि जिस MSME कोई रून जो है, इसको उनको हर जो अर्चन में आई है presently जो हमारे NPA के norms है, इसमें restructuring हो नहीं सकता क्योंकि पॉलिसी में यह बैठते नहीं, तो उस उनिट को प्रोप्राइटर के गैरेंटी पर हम maximum 75 लैक और खुल निवेश के यह जितना उसने लिया उससे 15 परतिशत, जो ज़्यादा होगा उतने पैसे उसको देंगे और यह पैसे भारत सरकार के और से इस फंड से जाएंगे, यह एड होने के बाद जो NPA के norms में जो अकॉंड नहीं बैठ रहा था, उसका restructure हो जाएगा और बन हुई MSME चालू हो जाएगी, तो करीब इसका 2 लाख MSME यूनिट को फिर से शुरू करने में जो वो विशेश रूप से distress में है, उनको इसका फाइदा होगा और यह fund के आज मंजूरी आज cabinet ने दी है, और यह 20,000 करोड यह fund का उपयोग होगा दूसरा important दिरना ऐसा हुआ है, कि विशेश रूप से आपको पता है कि हमारे बड़े industry जो होती है जो आप तीन बातों में world में economy में चर्चा होती है, insurance economy, pension economy और share economy और यह जो बड़े industry है, इनके share stock exchange में लोग लेते हैं, करीते हैं, यह आपको पता है MSME को यह सवलियत नहीं थी, तो अभी हमने एक 10,000 करोड का शुरुवाती योगदान दिया है और इस fund को बाकी के fund अड़ करकी यह 50,000 करोड का fund बनेगा और जो MSME एक्सपोर्ट करती है, जिनका turn over अच्छा है, GST record अच्छा है आपको याद होगा कि बीच में national stock exchange मुंबई में, मैंने 20 MSME को capital market के लिए उसका launching किया था, तो अब कुछ MSME हजार जार करोड का एक्सपोर्ट करती है, उनने बैंक के उपर डिपेंड होने की क्यों वह शक्ता नहीं है, तो हम उनको पहले ही उनके fund के लिए हम उसमें हमारी equity खरीदी करेंगे, वो maximum 15% है, जो भी उसकी fund उसमें हम खरीद सकते हैं, और ये equity के कारण उनको strength मिलेगी, और फिर वो जब stock exchange में जाएंगे, तो उनका जो 10 रुपे का share है उसमें हमने खरीद लिया, तो उस ताकत में देगी उसको, और उसके बाद में उसक share कभी 25 का होगा, कभी 30 का होगा, कभी 40 का होगा, और share market आपको पता है, तो जैसे वो share अगर 30-40 का होगा, तो हम अपने share बेज देंगे, और फिर हम वापस आ जाएंगे और दूसरे को पैसे देंगे, तो इस प्रकार से जो अच्छे units हैं, जिनका balance sheet अच्छी है, जिनका turnor अच्छा है, जिनका rating अच्छा है, और जिनका GST record, turnor record bank का अच्छा है, ऐसे लोगों को हम क्राइटेगरिया करके, इस प्रकार का market में जिनका listing हो सकता है, ऐसे MSME को हम पुरा ताकत देंगे, और इसके कारण ये भी एक बहुत बड़ी strength मिल जाएगी, इससे export भी बढ़ेग और ये unit भी strong बनेगी, तो ये दो fund है, creation of fund of fund for MSME, जिसका आज पचास अजार करोड की शिरुवात होगी, और ये revolving fund होते होते, मैं थोड़ा optimistic सोचता हूँ, तीन-चार साल में ये दोला करोड भी हो सकता है, तो ये एक को दिया, एक से निकाला, दूसरे को दिया, दूसरे स तीसरे को दिया, दीरे-दीरे हमारी MSME, ये share market के तरफ, stock exchange के तरफ जाएगी, और जो अच्छा परफर्वन दिखाएंगे, उनको बाहर से फिर जनता उसमें निविश करेगी, और ये बहुत अच्छा gateway इसके करण open हुआ है, तो ये दोनों निरने funds के बारे में, एक distressed asset fund, और दूसरा ये fund of fund, और उसके साथ MSME की definition बदलने का जो निरने हुआ है, ये अपने आप में आज तक के इतिहास में, ये 2006 में था, बहुत बार ये definition बदलने के प्रयास किये गए थे, पर वो संभो नहीं हुए, इस बार पूरी तरह प्रदान मंत्री जी ने इसको पूरा support क किया, चिपध點 मंत्री जी ने किया और मैं MSME मंत्री होने के नाथे, देश के तमाम उद्डो जोगो के ओर से, चो डिपार्टमेंट सबसे ज़्यादा रूजगा निर्बान करता है, जो डिपार्टमेंट सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट में कांट्रिबूट करता है, और जो डिपार्टमेंट देश की वेल्थ में बैकबोन है ऐसे डिपार्टमेंट में इन लोगों को स्ट्रॉंग करने का एक बहुत इंपोर्टेंट पहल अधरनिया प्रधान मंतरी जी ने की है इसके बहुत अच्छे परिणाम आने वाले समय में इस संकट के समय में निश्चित पाले से में आना िेक अना स्ट्रॉंग करने करने वाले संकर के सwr है पहल ऐस समय में इस समय को स्या 5 शी जी एक बहुत पहुत पहल ग्रोगया संस्क्छित yeah